Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. आज हम बात करने वाले हैं research assistant पोस्ट के बारे में। Research assistant जिसको हिंदी में anusandhan sahayak के नाम से जाना जाता है। अभी research assistant की vacancy notification भी रिलीज किया गया है, जिसके लिए कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अप्लाई करने से पहले आपको जानकारी होनी चाहिए क्वालिफिकेशन, एज क्राइटेरिया, सैलरी क्या है, selection process, exam pattern and application fees. तो ये सारे पॉइंट्स तो हम कवर कर ही रहे हैं अभी latest notification के लिए। लेकिन इन फ्यूचर अगर आप भी research assistant बनना चाहते हैं, जैसे अभी notification आया है आप अप्लाई नहीं कर सकते, बट इन फ्यूचर जब भी वैकेंसीज आएंगी research assistant की, तब आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको इसकी जो भी कंडीशंस हैं, क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स रहती हैं, इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। ये जो vacancy है ये state level and central level दोनों तरह से ये notification रिलीज किया जाता है। Okay, and male female PWD candidate सभी कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं, अप्लाई कर सकते हैं अगर आप इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस को फुलफिल कर रहे हो। सो, अगर आप इंटरेस्टेड हैं anusandhan sahayak पोस्ट के बारे में डिटेल में जानकारी चाहते हैं तो अभी हम इसके latest notification के थ्रू सारी जानकारी लेंगे। बाकी जब भी वैकेंसीज आएंगी तो आप अपडेट रह सकते हैं। आप अपने स्टेट लेवल पर करना चाहें तो स्टेट लेवल पर, या सेंट्रल लेवल पर जब वैकेंसीज आएँ तो आप सेंट्रल लेवल पर भी अप्लाई कर सकते हैं। मैक्सिमम देखा गया है कि ये जो vacancy है, ये जो पोस्ट है, ये स्टेट लेवल पर notification रिलीज होते रहते हैं। तो चलिए अभी जिस स्टेट से notification आया है हम उसके थ्रू कवर करेंगे। लेकिन जो कंडीशंस हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सैलरी है, लगभग सभी के लिए सेम रहती है, थोड़ा बहुत अंतर रहेगा, बाकी सब कुछ सेम रहता है। सो, चलिए हम इसका notification देखेंगे। सो, यहाँ पर आप ये notification देख रहे हैं, ये notification अभी 2024 के लिए रिलीज किया गया है। अब इसमें ये जो vacancy है ये किस स्टेट से है, तो ये यहाँ पर राजस्थान स्टेट से notification रिलीज किया गया है। एंड ये आप देख रहे हैं research assistant या anusandhan sahayak की पोस्ट के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशंस इनवाइट किए जा रहे हैं। पद स्थायी है, मींस परमानेंट गवर्नमेंट जॉब यहाँ पर आपकी रहेगी। And total vacancy, total vacancy भले ही यहाँ पर थोड़ा कम आई है, 26 vacancy ही है, लेकिन इस पोस्ट के बारे में जानकारी आप रख लीजिए, क्योंकि जो क्वालिफिकेशन एज क्राइटेरिया है उस हिसाब से अगर आपको लगता है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और आप भी अपने स्टेट में, अगर आप राजस्थान स्टेट से नहीं अदर स्टेट से हैं तो भी आप अपने स्टेट लेवल पर अप्लाई कर सकेंगे अगर आप इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस को फुलफिल करेंगे। एंड जब भी notification आएगा तो आपको किस साइट पर अपडेट रहना होगा, तो आप अपने स्टेट के पीएससी जो वेबसाइट रहती है वहां पर आप अपडेट रह सकते हैं।
और ये जो vacancy है ये राजस्थान स्टेट से है भले ही, लेकिन अगर आप अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं और इंटरेस्टेड हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आप अदर स्टेट के जब होंगे ना तो आपको कोई भी रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा, भले ही आप किसी भी कैटेगरी के हों। आप जनरल कैंडिडेट माने जाएंगे और जनरल कैटेगरी के अंतर्गत आप इसमें अप्लाई करेंगे। ओके, तो चलिए जो भी रिलैक्सेशन रहेंगे वो सिर्फ राजस्थान स्टेट के S C, S T, O B C, P W D candidate के लिए मिलेगा। सबसे पहले क्वालिफिकेशन देखेंगे हम, तो इसमें जो क्वालिफिकेशन है at least second class post graduate degree, कम से कम आपने सेकेंड डिवीजन से पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ हो। किस सब्जेक्ट से? Economics, economics and public administration, public administration, sociology, mathematics, commerce, statistic, तो आप यहाँ पर एलिजिबल हैं। And provided that a post graduate in mathematics, statistics should have had economics और sociology as one of the subject in BA. तो इनमें से किसी भी सब्जेक्ट से अगर आपने अपना पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ हो और बीए में अगर आपके इनमें से कोई सब्जेक्ट है एंड अ सर्टिफिकेट, यहाँ पर सर्टिफिकेट भी मांगा गया है, सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए। ये जो सर्टिफिकेट है ये C I T course conducted by Rajasthan Knowledge Corporation Limited के द्वारा यहाँ पर कंडक्ट कराया जाता है, जो कि वर्धमान महावीर ओपन यूनिवर्सिटी कोटा और any other certificate awarded by a competent authority declared equivalent to the above certificate. तो ये जो सर्टिफिकेट है ये भी यहाँ पर ये R S C I T course जो मांगा गया है ये इसमें मांगा गया है, ठीक है। एंड वर्किंग नॉलेज Hindi और इंग्लिश, इंग्लिश नहीं, सिर्फ Hindi की ही नॉलेज आपको यहाँ पर मांगी गई है। Hindi सब्जेक्ट या Hindi लैंग्वेज की आपको अच्छे से जानकारी होनी चाहिए, देवनागरी लिपि। इसके बाद यहाँ पर बात करेंगे क्या लास्ट ईयर स्टूडेंट एलिजिबल होंगे या नहीं। तो अंतिम वर्ष में परीक्षा में सम्मिलित हो चुका है और सम्मिलित हो रहा है वो व्यक्ति भी आवेदन करने के लिए पात्र होगा, किंतु उसे आयोग द्वारा आयोजित प्रतियोगिता परीक्षा के पूर्व जो इनका रिटन एग्जामिनेशन होगा उसके पहले आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए। सैलरी कितनी होगी? तो लेवल 11 से सैलरी आपकी रहेगी 4200 ग्रेड पे से यहाँ पर आपकी सैलरी है, तो सैलरी काफ़ी अच्छी है। एज क्राइटेरिया 1 जनवरी 2025 से देखी जाएगी। जिस भी ईयर में vacancy आएंगी उस ईयर की 1 जनवरी से आपकी एज काउंट की जाएगी, जिसमें एज 18 से 40 साल होनी चाहिए। वहीं अगर आप रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, राजस्थान स्टेट से बिलोंग करते हैं, तो आपको यहाँ पर रिलैक्सेशन मिल जाएगा। एस सी, एस टी के ओबीसी कैंडिडेट को फाइव इयर्स का दिया गया है। बाकी सॉरी राजस्थान स्टेट के जो एस सी, एस टी और पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के जो मेल कैंडिडेट हैं उनके लिए 5 साल का है, और जो फीमेल कैंडिडेट होंगी इन्हीं कैटेगरी की उनके लिए 10 साल की यहाँ पर छूट दी गई है एज में।
तो जो फीमेल हैं वो 50 साल तक इसमें अप्लाई कर सकती हैं। बाकी अनरिजर्व्ड जो फीमेल कैंडिडेट हैं जनरल, उनके लिए 5 साल का रिलैक्सेशन है, मींस 45 ईयर तक अनरिजर्व कैंडिडेट की जो फीमेल कैटेगरी की जो फीमेल कैंडिडेट हैं जनरल कैटेगरी की, वो यहाँ पर 45 एज तक अप्लाई कर सकती हैं। अब यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसीजर देखेंगे तो सिलेक्शन प्रोसीजर में आपका रिटन एग्जामिनेशन होता है Research assistant की पोस्ट के लिए रिटन एग्जामिनेशन होगा। एंड उसके बाद यहाँ पर आपका जो सिलेक्शन प्रोसीजर में रिटन एग्जामिनेशन ही दिया है, बाकी यहाँ पर संबंधित सेवा नियम 30 के अनुसार मेरिट में व्यवस्थित होंगे। हाँ, तो यहाँ रिटन एग्जामिनेशन आपका रहेगा और आपका जो परीक्षा का स्थान वगैरह है ये बाद में आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। परीक्षा योजना व पाठ्यक्रम ये भी आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगा और जो आपका एग्जाम होगा वो एमसीक्यूज टाइप होगा, एक क्वेश्चन के 4 या 5 ऑप्शंस दिए जाएंगे। आवेदन की तिथि क्या है तो 15 अक्टूबर से लेकर के 13 नवंबर 2024 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अभी राजस्थान स्टेट से जो vacancy आई है उसका ये notification हम कवर कर रहे हैं। अदर स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जनरल कैटेगरी की तरह आपको रूल्स फॉलो करने होंगे। आवेदन प्रक्रिया तो आप आरपीएससी की ऑफिशियल साइट पर जाएंगे, वहां पर आपको अप्लाई करने के लिए लिंक मिलेगा। S S O dot Rajasthan dot G O V dot in पर भी जाकर के आप लॉगिन करके वहां पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस देखेंगे तो अनरिजर्व्ड एंड पिछड़ा वर्ग जो ओबीसी क्रीमी लेयर हैं और अति पिछड़ा वर्ग क्रीमी लेयर के जो कैंडिडेट हैं उनको छः सौ रुपये यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस पे करनी होगी। और अन आरक्षित वर्ग यानी S C S T candidate, P W D, N C L candidate, अति पिछड़ा वर्ग नॉन क्रीमी लेयर, इनके लिए चार सौ रुपये रहेगी। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए भी चार सौ रुपये रहेगी। अब राजस्थान स्टेट के जो रिजर्व कैंडिडेट हैं उनको तो चार सौ हो गई, लेकिन राजस्थान स्टेट के बाहर के जितने भी कैंडिडेट होंगे भले ही किसी भी कैटेगरी के हों, उनको छः सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर पे करनी होगी। एग्जाम पैटर्न में आप देखेंगे तो आपके दो पेपर होंगे। फर्स्ट पेपर आपका GK रहेगा जो राजस्थान स्टेट का रहेगा, एंड सेकंड पेपर में आपका सांख्यिकी एवं आयोजन, सांख्यिकी आयोजन, कंप्यूटर। ठीक है, तो जो सांख्यिकी है उसे 210 और सामान्य ज्ञान का 180, बाकी कंप्यूटर और आयोजन से यहाँ पर साठ और तीस का रहेगा। तीन दो घंटे का टाइमिंग पेपर फर्स्ट में मिल जाएगा, तीन घंटे का टाइम आपको पेपर सेकंड में मिलेगा। दोनों ही पेपर आपके फर्स्ट और सेकंड दोनों ही एमसीक्यूज टाइप रहेंगे। हर एक सही उत्तर पर आपको तीन मार्क मिलेंगे, हर एक क्वेश्चन आपका थ्री मार्क का रहेगा। ठीक है, अब प्रथम प्रश्न पत्र एवं द्वितीय विस्तृत पाठ्यक्रम आपको वेबसाइट की जो सिलेबस है वो इसकी वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाएगा, तो आप देख सकते हैं। सो, चलिए अभी हम इसकी ऑफिशियल साइट देख लेते हैं।
तो अभी आप देख रहे हैं हम राजस्थान लोक सेवा आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं और यहाँ पर अब जब आप recruitment सेक्शन में जाएंगे तो फर्स्ट आपको जो एडवर्टाइजमेंट नंबर दिख रहा है sixteen slash two thousand twenty four twenty five for research assistant, आप इस पर जाकर के इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब इसके जो एप्लीकेशन है वो पंद्रह अक्टूबर से स्टार्ट हो रहे हैं, सो ऑनलाइन अप्लाई लिंक भी आपको उसी टाइम पर एक्टिव कर दी जाएगी। आशा करती हूँ आपको ये vacancy update या research assistant के एलिजिबिलिटी से रिलेटेड आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.